नमस्कार, इस वीडियो में हम लोग समझेंगे कि दुनिया की सबसे हल्की गैस कौन सी है। लेकिन इस बात को समझने से पहले सबसे सम-, पहले समझते हैं कि हाइड्रोजन गैस क्या है, क्योंकि हाइड्रोजन को बिना समझे इस दुनिया की सबसे हल्की गैस को समझने में हमको प्रॉब्लम हो सकती है। तो आइए सबसे पहले समझते हैं हाइड्रोजन गैस को। तो हाइड्रोजन एक रासायनिक तत्व है जिसका सिंबल H होता है। यह आवर्त सारणी का पहला तत्व है और ब्रह्मांड में सबसे प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। अब बात करते हैं इसकी खोज किसने किया था। तो हाइड्रोजन की खोज 1766 ईस्वी में हेनरी कैवेंडिश नामक वैज्ञानिक के द्वारा की गई थी। इन्होंने इसे लोहे पर सल्फ्यूरिक अम्ल की अभिक्रिया के द्वारा प्राप्त किया था और इसका नाम ज्वलनशील वायु रखा था। फिर आगे चलकर 1883 ईस्वी में लेवासिया नामक एक वैज्ञानिक ने इसका नाम हाइड्रोजन रखा, क्योंकि यह ऑक्सीजन के साथ जलकर जल का निर्माण करता है, इसी के कारण इसका नाम हाइड्रोजन इनके द्वारा रखा गया। इसके एक परमाणु में एक इलेक्ट्रॉन तथा एक प्रोटॉन होता है और इस तरह से यह प्रकृति में द्विआण्विक अणु के रूप में पाया जाता है, जो वायुमंडल में बाह्य परत का प्रमुख संगठक है। हाल ही में इस हाइड्रोजन को वाहनों में इस्तेमाल करने के लिए इस पर शोध कार्य चल रहे हैं। यह एक गैसीय पदार्थ है, इसका ना कोई रंग होता है, ना कोई गंध होता है, ना ही कोई स्वाद होता है। इस तरह से आप समझ गए होंगे कि दुनिया की सबसे हल्की गैस हाइड्रोजन है। और जितनी मैंने इसके इंपॉर्टेंट फैक्ट बताया है उस फैक्ट्स को भी आप ध्यान से सुनेंगे। तो इसी तरह के वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।